नमस्कार दोस्तों आज आप जुड़ चुके हैं हमार साथ एक बार फिर एक नजर क्रीशी में तो स्वागट है दोस्तों आपका अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल सबस्क्राइब कर लीजिए नमशकार सर. नमशकार जी. तो जैसा कि यहाँ, आप रेडी में परे से क्या ला रहे हैं इसमें, बताइए हमें. यह तो यह गोबर खाद है, और हम इसमें गोबर डाले हैं. तो यह देखिए, इसमें घोबर डाला जा रहा है यहां पर और काफी अच्छा जो है गोबर यहां पर सड़ चुका है तो सर आप हमें बताएंगे कि इसमें गोबर डालने के क्या-क्या फाइदे है गोबर डालने से जो है इसमें जो है एक तो इसमें जो यह जैसा कि अम्मानों गोबर डालते हैं और पौदा जो है यह कमजोर तो इस गोपर डालने से इस पाउदे के लिए इसकी खाद लगेगी और जैसे कि यह ने उट्रीशन जो है वह पाउदे में चला जाए इसे घास की खोड़ा होता तो बहुत है लेकिन फिर इसमें जोहेबाद में गुडाई होती है और गुडाई के बाद जोहेब मतलब यह ग गोबर में लाया जाता है जी और इसका में करने होता होगा कि नमी ज्यादा बननी रहती होगी तो जी हाँ जैसा कि आप देख रहे हैं वहां पर पूरे जो पौदो में गोबर डाल दिया गया है तो अब आप इसे सिधा करके बताएंगे कि कैसे इसमें अभी तो आप अबराबर में दी रहा है तरह आप चाहिए का माद में कर тебе देखिये अब इसको जो गोबर आप शिदा करके दिखा रहे हैं JACK तो इस प्रिकार जो है इस गोबर को सीधा कर दिया जाएगा इस तॉलिये में यह हो चुका है अब इसमें नमी बनी रहेगी अब जो हम पानी भी लगाएंगे तो जलती नहीं सुखेगा जी तो यह देखिए इसमें केंचुव भी कापी मातरा में तो मिट्टी में भी जाकर नीचे काफी अच्छी खाद बना देंगे और यह देखिए अभी चलते चलते इन से बात करते हैं अभी और भी बोरियां जो है डालने को हैं यह देखिए इस प्रकार से पहले ही जो है जुगाड करके रख दे जाएगी रख दी जाती है और बाद में उन्हें उल्टाना बाकी रह जाता है बस जो हमारे दर्शक है वह आप से यह जानना चाहेंगे अब इसमें गोबर तो आपने डाल दिया है और कीवी की तुड़ाइबी कर दिया है तो अब आप से जानना चाहेंगे हम भी कि आप इसकी कटिंग जो है वह कब करेंगे जिस वक्ति की जाएगी उसका प्रोसेस भी हम पूरा देखेंगे अभी देखते रही है तो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही तो लेंगे हम अपने अलविदा आप इंसे सर से आप जाते हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक भी करें और शेर भी करें आपका बहुत-बहुत धन्या बाद नमिश्कार तो दोस्तो कर दीजिये चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेर थैंक्स पूर वाचिंग